तो फ्रेंड्स अभी अभी मैंने यहाँ पे free fire को यहाँ पे अपने पीसी में इंस्टॉल किया। एप्लीकेशन भी आपको दिखाता हूँ। सर्च बार पे क्लिक करके यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ free fire. तो यहाँ पे आप देख सकते हो फ्री फायर मैक्स मेरे सामने आ गया, एप्लीकेशन आ गया। मैं बस यहाँ पे ओपन पे क्लिक कर देता हूँ। तो क्लिक करते यहाँ पे आप देख सकते हैं free fire यहाँ पे ओपन हो चुका है। मतलब फ्रेंड्स मैं अभी यहाँ पे बड़ी आसानी से free fire को चला सकता हूँ, वो भी अपने पीसी में। बट ये मैंने कैसे किया एंड आप भी कैसे कर सकते हो इंस्टॉल free fire पीसी में, तो वही आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। अब जो आगे मैं स्टेप बताने वाला हूँ उसे बस ध्यान से देखना है। वीडियो देखते देखते जिस भी जगह पे प्रॉब्लम आती है उस जगह पे बस कमेंट कर लीजिए एंड वीडियो हेल्पफुल लगता है तो यस वीडियो को लाइक ज़रूर करना। वैसे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पे क्लिक कर लीजिए। तो करते start video without any wasting your time. अब free fire इंस्टॉल करने से पहले आपको कुछ स्टेप फॉलो करने जो मैं आगे बताने वाला हूँ, तो आप ध्यान से देखिए। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पे विंडोज़ के आइकॉन पे क्लिक करना है या विंडोज़ का बटन दबा देना है। एंड फ्रेंड्स यहाँ पे आपको सेटिंग पर क्लिक करना है। सेटिंग में आने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको सर्च करना है कंट्रोल पैनल। जैसे सर्च करेंगे, सर्च करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आने वाला है। तो यहाँ पे प्रोग्राम्स एंड फीचर्स का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। वैसे विंडोज़ टेन में भी यहाँ पे सेम यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाई देगा, तो उसके ऊपर क्लिक कर दीजिए। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ पे टर्न विंडोज़ फीचर ऑन और ऑफ ये ऑप्शन आपको दिखाई देगा। विंडोज़ टेन में भी सेम यहाँ पे ऑप्शन है, उसके ऊपर क्लिक कर दीजिए। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आने वाला है। तो यहाँ पे थोड़ा बड़ा करके भी यहाँ पे दिखाता हूँ थोड़ा मैं, ओके। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन के ऊपर टिक करना है। तो यहाँ पे मैं नीचे आता हूँ। तो फ्रेंड्स ऑप्शन का नाम है वर्चुअल मशीन प्लेटफॉर्म, इसके ऊपर टिक कर दीजिए। सेकंड ऑप्शन है विंडोज़ हाइपरविजन प्लेटफॉर्म, इसके ऊपर टिक करना है। नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद Windows sub system for Linux ये ऑप्शन दिखाई देगा, इसके ऊपर टिक करना है। ध्यान से देखिए, फिर से देखिए। टिक करने के बाद सिंपली ओके के ऊपर क्लिक करना है फ्रेंड्स। ओके के ऊपर क्लिक करने के बाद एक बार अपने पीसी को रिस्टार्ट कर सकते। रिस्टार्ट करने के लिए रिकमेंड किया जाता है विंडोज़ टेन में, तो एक बार रिस्टार्ट जरूर करना। विंडोज़ इलेवन के लिए नहीं करेंगे तो भी चलेगा। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ पे सब सेटिंग में यहाँ से क्लोज कर देता हूँ। अब नेक्स्ट स्टेप में क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है। जैसे क्रोम ओपन करेंगे, क्रोम में यहाँ पे आपको सर्च करना है डब्ल्यू एस ए बिल्ड्स। जैसे सर्च करेंगे, सर्च करने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आने वाला है। मैं थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ। ये फर्स्ट साइड आपके सामने आ जाएगी, इस साइड के ऊपर क्लिक कर दीजिए। अब जैसे फ्रेंड्स यहाँ पे इस साइड के ऊपर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद नीचे आ जाइए। नीचे आने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे विंडोज़ टेन एंड विंडोज़ इलेवन के लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे जिप फाइल अवेलेबल है। तो फ्रेंड्स इन जिप फाइल का आपको यूज़ करना है प्ले स्टोर इंस्टॉल करने के लिए। ओरिजिनल प्ले स्टोर यहाँ से इंस्टॉल हो जाता है। अब यहाँ पे फ्रेंड्स मैं क्या करता हूँ, विंडोज़ इलेवन यूज़ कर रहा हूँ, तो मैं विंडोज़ इलेवन के डाउनलोड लेटेस्ट स्टेबल बिल्ड्स इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ। अगर आप विंडोज़ टेन यूज़ करते हैं तो फ्रेंड्स यहाँ पे डाउनलोड लेटेस्ट स्टेबल बिल्ड्स यहाँ पे शो होने वाला है, इसके ऊपर ही क्लिक करना है। प्री रिलीज बिल्ड्स के ऊपर क्लिक मत करिए, ओके। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पे इस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। तो क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे मैं थोड़ा नीचे आ जाता हूँ।
तो फ्रेंड्स नीचे आने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे टॉप में ही ऊपर आपको जिप फाइल शो होने वाली है। ओके, तो फ्रेंड्स इस जिप फाइल के ऊपर इजीली आपको क्लिक करना है। विंडोज़ टेन के लिए भी फ्रेंड्स सिमिलर इस तरह का ही यहाँ पे जिप फाइल आपको शो होने वाली है, उसके ऊपर क्लिक कर दीजिए फ्रेंड्स, जिप फाइल डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हो जिप फाइल डाउनलोड हो चुकी है। अब यहाँ पे जिप फाइल के ऊपर आ जाना है, शो इन फोल्डर के ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ। अब फ्रेंड्स इसे कट कर लेना है, यहाँ से मैं कट कर लेता हूँ। अब फ्रेंड्स कट करने के बाद आपको डेस्कटॉप के ऊपर आ जाना है एंड यहाँ पे पेस्ट करना है। तो यहाँ पे जैसे आप पेस्ट करेंगे तो पेस्ट करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको क्या करना है, सिंपली इसके ऊपर राइट क्लिक करना है। अब राइट क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे ओपन, यहाँ पे आपको क्लिक करना है ओपन के ऊपर। जैसे ओपन के ऊपर क्लिक करेंगे तो फ्रेंड्स ये जिप फाइल आपको ओपन करना है विनरार आर्चिव में। तो मैं ओपन करता हूँ। तो ओपन करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे एक्सट्रैक्ट का ऑप्शन है, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके फाइल को एक्सट्रैक्ट करना है। तो फ्रेंड्स मैंने ऑलरेडी फाइल को एक्सट्रैक्ट कर लिया है, तो एक्सट्रैक्ट फाइल यहाँ पे ऊपर आपको शो होने वाली है, तो इस वाले फाइल के ऊपर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे फिर से यहाँ पे फाइल शो होने वाली और एक, तो इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, क्लिक करने के बाद यहाँ पे नीचे आ जाना है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे थोड़ा नीचे आने के बाद रन का प्रोग्राम यहाँ पे आपको शो होने वाला है, इसके ऊपर क्लिक करना है। अब राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे सेकंड वाले इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे थोड़ी देर आपको वेट करना है, मैं वेट करता हूँ थोड़ी देर। तो वेट करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आने वाला है। तो फ्रेंड्स मैं इसे क्लोज कर देता हूँ यहाँ से, एंड क्लोज करने के बाद हम चेक कर लेते हैं प्ले स्टोर इंस्टॉल हो गया है या नहीं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं प्ले स्टोर डायरेक्टली इंस्टॉल हो चुका है। Let's see. अब फ्रेंड्स यहाँ पे आप यहाँ से भी मतलब फ्रेंड्स सर्च बार पे क्लिक करके यहाँ से भी आप प्ले स्टोर को सर्च कर सकते हो। प्ले स्टोर मिल जाएगा, बस यहाँ पे प्ले स्टोर को ओपन करना है। ओपन करते ही यहाँ पे सर्च बार पे क्लिक करके फ्री फायर को आपको सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद यहाँ पे फ्री फायर को आपको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद बस प्ले करिए, बढ़िया से गेम चल जाएगा। साथ में फ्रेंड्स बी जी एम आई चलाना चाहते हो तो फ्रेंड्स यहाँ से भी इंस्टॉल करके बी जी एम आई भी आप खेल सकते हो, प्ले कर सकते हो। फ्रेंड्स इस तरह से आप बढ़िया से लैपटॉप में अपने पी सी में प्ले स्टोर को इंस्टॉल करके फ्री फायर को खेल सकते हो। अब यहाँ पे भी आपको कुछ प्रॉब्लम आ रही है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। वैसे ये जानकारी आपको पहले पता थी, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अब जाते जाते फ्रेंड्स किसी को कोई अकाउंट रिकवर करना है, स्क्रीन के ऊपर की प्लेलिस्ट देख सकते हैं, यहाँ पे कोई वीडियो नहीं है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। धन्यवाद।